कि दौरान किसी ने आपको थोड़ा strongly कोई question put कर लिया आपका भड़क के आंसर आएगा तो शायद एक opportunity का murder हो गया कभी एक impulsive answer के दौरान एक relationship का murder शायद जरूर हो जाता है शायद मेरी अपनी एक अच्छाई का murder जरूर हो जाता है तो शायद छोटे-छोटे murders जो दिखते नह illness शायद दिखेगी नहीं बहुत सारे लोगों को परिशानिया होती है हम सबके घरों में कुछ ना कुछ चल रहा होता है हम सबके माइंस में कुछ ना कुछ चल रहा होता है एक time आता है जो breakdown का आता है जो हम सबके लिए different है शायद मेरा breakdown मेरे रोने से दिखे शायद किसी और का breakdown तब दिखे जब वो सिरफ हमें help भी ना कर पाएं हम उसे I think यह breakdown अच्छा है जो हमारे पास सारे लोग बैठे हैं क्योंकि हम सम्हाल पा रहे हैं यह वो breakdown है जिसमें हम कुछ help कर सकते हैं वो breakdown जिसमें कुछ कर ही नहीं पाएंगे जिसका हमें पता ही नहीं चला वो जादा serious breakdown है that is death in silence that is murder in silence that is suicide in silence and psychology और sociology में एक थियरी है जो suicide को explain करती है हम यह नहीं कहते कि suicide crime है क्योंकि suicide को legalize नहीं कर सकते फिर शायद हमारा डर है हमारे legal system का कि suicides बढ़ जाएंगे लेकिन in psychology and sociology it is said that suicide is not a crime rather a cry for help एक इनसान तब suicide करता है वो खुशो के नहीं करता कोई नहीं खुशो के करता वो इसलिए करता है कि उसे लगता है सारे दर्वाजे बंदो चुके कहीं कुछ नहीं बचा मेरा कुछ नहीं हो सकता और जब वो situation आती है तो लगता है जब कुछ हो ही नहीं सकता जब मैं किसी काम का ही नहीं हो जब मुझसे कुछ सुधरेगा ही नहीं जब मेरी जिंदगी इतनी खराब है वाइ नोट एंड अच्छली स्पीकिंग अच्छली स्पीकिंग अच्छा है रो के चीज़े बाहर तो आएंगी शायद शेयर करना बहुत अच्छा है हम है सब यहाँ पे क्या पता जो situation आपको लग रहा था आप अकेले बाहर नहीं आ पा रहे थे के दो लोग मिलके आ जाते मैं अपने हर थेरपी सेशन में एक चीज़ हमेशा बूलती हूं अकेले परिशान मत होना कभी भी लगे मुश्किल पढ़ रहे है रात को दिन को जब मर्जी आना मिलके परिशान होंगे कुछ ना कुछ तो निकली आएगा था था था